गाई श्याओमी की स्टार्टिंग से लेकर अब तक के कंप्लेट हिस्ट्री उठाके देख लो बहुत ही अच्छे डिवाइस आपको बहुत ही चीप प्राइस पर देता रहा है और मी बैंड सको लोकर आप इस चीज का अच्छे से आइडिया लगा सकते हैं जो as a fitness डिवाइस काफ़ी डिमांडिंग प्रोड़क्ट है और दिस इस दी ओनली रीजन की मी बैंड वन से लेकर मी बैंड फॉर तक काफ़ी सक्सेस्पूल रहे हैं नाव कम टू दी पॉइंट यू गाइस आर वेटिंग फॉर मी बैंड फाइफ तो चलिए आज इस वीडियो में बात करते ह हैं मी बैंड फाइफ से जुड़े कुछ इंट्रेस्टिंग स्पेजिविकेशन को लेकर सो मी बैंड फाइफ को लेकर काफी सारे लीक्स और रूमर्स निकल कर आ रहे हैं जहां बताय जा रहा था कि इस बार प्रीवियस डिवाइस के कंपेरेजन में मच लार्जर डिस्प् देखने को मिलेगा मी बैंड फाइफ को लेकर स्लैश लीक के ऊपर कुछ लाइफ फोटो सैंपल्स लीक हुए थे जिनके अकोडिंग मी बैंड फाइफ एक पंच्छोल एज टू एज डिस्प्ले के साथ में बताय जा रहा था जो कि कंप्लीटली फेक इमेजिस हैं जिसे र इसे लीक्स है कि ग्लोबल वेरियंट में भी आपको एनेफसी का सपोर्ट देखने को मिलने वाला है जहां आप एनेफसी फीचर के थूरू इजी ली पेमेंट भी कर सकते हैं इसके अलावा शाओमी बार मी बैंड फाइफ के साथ में मी पे और गूगल पे जैसे फीचर भी इंप्लिमेंट कर सकता है तो हम सभी के लिए ये एक सूपर कन्यूइन फीचर भी हो सकता है इसके अलावा मी बैंड फाइफ के साथ सेंसर को लेकर काफी ज्यादा इंप्रूमेंट शाओमी बार करने वाला है जैसे कि हार्ट रेट ट्रेकर सिलिप टाइमर वर्काउट के सा इंडोर और आउड़ोर एक्टिविटीज भी आप काफी ज्यादा एकरिसी के साथ में ट्रैक कर पाएंगे इसके लावा मी बैंड फाइफ आई पी 68 सर्टिफाइड होगा जहां आपको वाटर प्रूफ और डस्ट प्रूफ प्रटक्शन भी देखने को मिलेगी सो अभी त इस बार आपको पहले से काफी जदा इंप्रूमेंट मी बैंड फूर के साथ में देखने को मिलने वाले हैं तो फिलाल के लिए यही कुछ इंफॉमेशन थी मी बैंड फाइफ को लेकर अगर आप मी बैंड फाइफ के लिए एक्साइटेड है तो फृदर अपडेट्स के ल साथ में वीडियो को लाइक करना मत भूलना मेरे इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मैं मिलता हूं आपसे अपने नेक्स वीडियो में